नमस्कार शिक्षार्थियों, मैं डॉक्टर आशीष श्रीवास्तव विश्व भारती शांति निकेतन से आप सभी शिक्षार्थियों का NIOS के इस स्टूडियो में हार्दिक स्वागत करता हूँ। शिक्षार्थियों, गणित की इस चर्चा के दौर में हमारी जो चर्चाएँ चल रही हैं उसमें आज का जो हमारा विषय है वह विषय है गणित के भय और असफलता के डर से बच्चों को मुक्त कराना। शिक्षार्थियों, यह बहुत गंभीर विषय है। गंभीर इसलिए है क्योंकि जो गणित के प्रति जो भय है और गणित के में जो असफलता है, इसका जो डर है बच्चों में, वह बहुत ही हानिकारक है हमारे बच्चों के लिए, हमारे समाज के लिए। जाने अनजाने कहीं न कहीं शिक्षक, स्कूल, माता-पिता, संगी साथी और समाज का वह तबका जहां वह बच्चा अपने जीवन को जी रहा है, कहीं न कहीं जाने अनजाने हम सब उसके पीछे जिम्मेदार हैं। शिक्षार्थियों, यह एक गंभीर विषय है और इस पर आपका जो कदम होगा वह कदम समाज के लिए बहुत हितकारी होगा। तो हम अगर यह देखें कि ये जो भय है, ये जो असफलता है, इसका ये है क्या, तो हम ये देखते हैं कि गणित को लेकर हमारे समाज में कुछ अजीबोगरीब धारणाएं प्रचलित हैं। जैसे गणित एक ठोस विषय है, जैसे अन्य विषयों की तुलना में गणित ज़्यादा कठिन होता है, जैसे यह बेहद नीरस विषय है, जैसे अध्यापक जो गणित के अध्यापक हैं वे बेहद गंभीर होते हैं, वे हंसते मुस्कुराते नहीं हैं। और शिक्षार्थियों, इसी तरह से लड़कियों के बारे में यह धारणा प्रचलित है कि वे गणित में कमज़ोर होती हैं। आश्चर्य का विषय यह है कि इन धारणाओं का कोई वैज्ञानिक आधार नहीं है, फिर भी ये हमारे समाज में प्रचलित हैं। और गणित के प्रति जो ऐसी धारणाएँ हैं कि यह ठोस विषय है, यह अन्य विषयों की तुलना में कठिन है, यह नीरस है, अध्यापक गंभीर हैं, हंसते मुस्कुराते नहीं हैं, लड़कियों लड़कियां गणित में कमज़ोर हैं, इन सारा ये जो धारणा है, इस धारणा के साथ बच्चा कहीं ना कहीं गणित के लिए एक पूर्वाग्रह बना रहा है और उस पूर्वाग्रह के कारण वह गणित को एक कठिन विषय मानने लगा है, जबकि है बिल्कुल इसका उल्टा। गणित बहुत ही मन मज़ेदार, मनोरंजक और हमारे दैनिक जीवन से जुड़ा हुआ विषय है। और यह ऐसा विषय है जिसको जिस पर अगर आप महारत हासिल करते हैं, अगर आप इस पर आरामदायक स्थिति में अपने को महसूस करते हैं, तो अन्य विषय भी आपके लिए सरल लगने लगेंगे।
इस तरह से गणित राष्ट्रीय शिक्षा नीति 1986 में गणित को कक्षा में, गणित को हर विषय का वाहन कहा गया है। और अगर गणित में आप आरामदायक स्थिति में हैं, गणित में आप सहज हैं, तो आप अन्य विषयों में भी अपनी जो उपलब्धि है उसको आगे बढ़ता हुआ देख सकते हैं। शिक्षार्थियों, यहाँ एक और सोचने की बात है कि जो क्या, जो पहली बार जो बच्चा स्कूल जा रहा है, क्या वह बच्चा गणित से पूर्णतः अनजान है? क्या वह बच्चा बिल्कुल खाली दिमाग से स्कूल में जा रहा है? एक ब्लैंक स्लेट जिसको हम कहते हैं उस, उसके साथ वो जा रहा है? क्या उस बच्चे को क्लास में जाने से पहले उसके पास किसी भी तरह का पूर्व ज्ञान नहीं है? नहीं, यह सारी बातें गलत हैं, क्योंकि वे बच्चे जो पहली बार स्कूल जा रहे हैं, पहली बार कक्षा के अंदर जा रहे हैं, वे बच्चे रुपया पैसा समझते हैं, टॉफ़ी और रोटियाँ गिन सकते हैं। यही नहीं, वे दुकान से चॉकलेट भी खरीद सकते हैं। इसके अलावा उन्हें कम ज़्यादा का भी अनुभव है, उन्हें हल्का भारी का भी अनुभव है, उन्हें छोटा और बड़ा का भी अनुभव है और उन्हें दूर और पास का भी अनुभव है। और शिक्षार्थियों, जैसा कि हम जानते हैं, ये जो हमने बातें कही, कम ज़्यादा, हल्का भारी, छोटा बड़ा, दूर पास इत्यादि, धीरे धीरे गणित के लिए आधार प्रदान करता है। अब जब ये हमारा जो बच्चा है उसके पास ऐसे पूर्व अनुभव हैं, ऐसे अनुभव जिसमें वह बच्चा स्कूल जाने से पहले रुपया पैसा गिन सकता है, टॉफ़ी चॉकलेट गिन सकता है, घर में रोटियाँ गिन सकता है, चॉकलेट खरीद सकता है, छोटे बड़े का हिसाब कर सकता है, इन सारे पूर्व अनुभवों के साथ जैसे ही बच्चा स्कूल जाता है तो उस बच्चे की समझ आखिर गड़बड़ा क्यों जाती है? क्या ऐसा होता है कि उस स्कूल पहुँचते ही उस बच्चे की समझ जो है वो गड़बड़ा जाती है और वो गणित से घबराने लगता है, वही गणित जो वह क्लास में घुसने से पहले अपने जीवन में करके आया है। अतः कहीं ना कहीं उस प्रक्रिया में कमी है, वह प्रक्रिया जिसके साथ बच्चे का गणित से परिचय कराया जा रहा है, उस प्रक्रिया में ही कहीं ना कहीं कमी है, क्योंकि बच्चा जो क्लास में आया है, बच्चा जो कक्षा के अंदर आया है, वह बच्चा गणित का एक पूर्व ज्ञान लेकर के आया है। जैसे कि हम जानते हैं कि कक्षा में अक्सर गणित की जो विशेष करके जो कक्षा है, उस कक्षा में मूर्त वस्तुओं का प्रयोग हम नहीं करते हैं, और चूँकि हम मूर्त वस्तुओं का प्रयोग नहीं कर रहे हैं, अमूर्त जो संकल्पनाएँ हैं उसके साथ हम बच्चे को, का जो, को जो अनुभव प्रदान कर रहे हैं, उस अमूर्तता के कारण वो बच्चे डर जाते हैं। इस भय का कारण शिक्षक का रूखा व्यवहार और अरुचिकर अध्यापन भी हो सकता है। शिक्षार्थियों, यह समझने की ज़रूरत है कि जब प्राथमिक स्तर पर हमें मूर्त वस्तुओं का उपयोग अधिकाधिक करना है, प्राथमिक स्तर पर शिक्षक का रूखा व्यवहार बिल्कुल भी स्वीकार्य नहीं है। अरुचिकर अध्यापन तो संभव ही नहीं हो सकता अगर हम बच्चे को गणित में सहज बनाना चाहते हैं तो। इसके साथ ही शिक्षकों द्वारा बच्चों की गलतियों को नकारात्मक नजरिए से देखना भी उनमें अपराध बोध पैदा कर सकता है और वे गणित के भय के शिकार हो सकते हैं। शिक्षार्थियों, बच्चा इतने सारे पूर्व अनुभवों के साथ, संकल्पनाओं के साथ पूर्व में की गई गणनाओं के साथ जब वह बच्चा कक्षा में आता है तो उस बच्चे को हम मूर्त जो वस्तुएँ हैं उसका इस्तेमाल करके गणित के विषय से उसका परिचय कराएँ और इस इस पूरी प्रक्रिया में अगर बच्चे से कुछ गलती होती है तो उस गलती को हम स्वीकारें, उस गलती पर हम उनसे चर्चा करें और यह विशेष रूप से ध्यान रखें कि गलतियों के प्रति नकारात्मक नज़रिया ना अपनाएँ। यह नकारात्मक नज़रिया उन बच्चों में अपराध बोध पैदा कर सकता है और यह अपराध बोध वह उन्हें ganit ke Bhay के तरफ ले जा सकता है और यह भय अगर उनमें हो गया तो गणित का जो आनंद है, गणित का जो मनोरंजन है, गणित में जो सहज भाव से जो सीखने की जो लगन है, जो कला है, वह बाधित हो सकती है और जिससे उसका पूरा आधार ही चरमरा जाएगा। शिक्षार्थियों, प्राथमिक विद्यालयों में जहां एक अध्यापक पर सभी विषयों को पढ़ाने की जिम्मेदारी होती है, ज़्यादातर अध्यापक गणित पढ़ाने से बचते भी हैं। इसके भी कई कारण हो सकते हैं, जैसे कि शिक्षक को गणित की अवधारणाएं स्पष्ट ना होना, शिक्षक का गणित को एक अमूर्त विषय मानना जिसे सिर्फ ब्लैक बोर्ड और चौक द्वारा ही पढ़ा जाता है। ये कुछ तरह की धारणाएं हैं हमारी, जिसमें प्राथमिक जो हमारा शिक्षक है वो शिक्षक गणित से बचने की कोशिश करता है। शिक्षार्थियों, गणित का भय क्या है, ganit ke Bhay के लक्षण क्या हैं, कैसे हमें पता चले कि गणित में जो बच्चा है वो भयभीत है, गणित से डर रहा है, गणित में अपने आप को सहज महसूस नहीं कर रहा है। तो कुछ कथन मैं आपके सामने यहाँ पर चर्चा करना चाहूँगा। जब मैं गणित की समस्याओं को देखता हूँ तो मेरा मस्तिष्क सुन्न हो जाता है। मुझे लगता है कि मैं मूर्ख हूँ और आसान कार्यों को किस प्रकार करना है यह मुझे याद ही नहीं रहता। एक और कथन है जिसमें हम ganit ke Bhay को देख सकते हैं। गणित में सदैव केवल एक ही सही उत्तर होता है और उस उत्तर को आप प्राप्त नहीं कर सकते हैं तो आप असफल हैं, यही बात मुझे पागल कर देती है। अगला कथन है, गणित की परीक्षा से मुझे बहुत डर लगता है, मेरे हाथों में पसीना आ जाता है, मेरी साँसें तेज हो जाती हैं और मैं पेपर पर अपना ध्यान केंद्रित नहीं कर पाता हूँ। जब मैं चारों ओर देखता हूँ तब मेरी हालत और ख़राब हो जाती है, क्योंकि सभी अपना कार्य कर रहे होते हैं और केवल मैं ही हूँ जो पेपर को हल नहीं कर सकता। एक और कथन अगर हम देखें, मैंने जब भी गणित की कक्षा में भाग लिया मैं उसमें सदैव असफल रहा। मुझे यह कभी भी समझ में नहीं आया कि अध्यापक क्या कह रहे हैं और मेरा दिमाग चकरा जाता है। कुछ और कथन है, जैसे मैं जब नौ वर्ष का था तभी से मुझे गणित से नफरत हो गई और उस वक्त पहाड़ा न याद होने के कारण मेरे पिताजी ने मुझे एक सप्ताह की सज़ा दी। जब मैं छोटा था तो सज़ा के रूप में मेरे पिताजी जो गणित के अध्यापक थे मुझे गणित के प्रश्न हल करने के लिए बाध्य करते थे। एक और कथन है, गणित में बहुत सारे तथ्यों, सूत्रों और प्रक्रियाओं को याद करना पड़ता है। एक और कथन है, गणित मेरे जीवन के लिए प्रासंगिक नहीं है। गणित मुख्यतः अंक गणित है, गणित एक उबाऊ विषय है। अतः आपने इसी तरह के बहुत सारे और कथन अवश्य सुने होंगे जो गणित में अपने प्रदर्शन को लेकर बहुत ज़्यादा चिंतित हैं और जिनके मन में गणित के प्रति भय उत्पन्न हो चुका है। शिक्षार्थियों, यहाँ यह समझने की ज़रूरत है, जैसा कि चर्चा के बिल्कुल शुरुआत में हमने यह बात कही थी कि जाने अनजाने शिक्षक, साथी, माता-पिता, समाज का वह तबका जहाँ बच्चा अपना जीवन का बड़ा भाग जीता है, हम सभी उस भय को बनाने के लिए कहीं ना कहीं जिम्मेदार हैं, क्योंकि वह जो गलत धारणा गणित के प्रति है वह हमें बाधा पहुँचा रही है। इसमें एक और बात भी है शिक्षार्थियों कि ये जो गणित का जो भय है, इसके प्रति किसके लिए, इस भय के लिए लोगों ने अध्ययन किया और उस अध्ययन से हमको यह पता चलता है कि जो गणित विषय है उस विषय में जो उसकी प्रवृत्ति है गणित की, वह संचयी प्रवृत्ति है और गणित की यह संचयी प्रवृत्ति भय का एक प्रमुख कारण है। जैसे यदि आपको दशमलव कठिन लगता है तो आपको प्रतिशत भी कठिन लगेगा, और अगर आपको प्रतिशत कठिन लगेगा तो फिर आपके लिए बीजगणित मुश्किल हो जाएगी, धीरे-धीरे भय का माहौल बनने लगेगा। तो इसका मतलब है कि जो गणित का जो की जो प्रकृति है वो संचयी है, और अगर आप कोई एक विषय में अगर आपके लिए कठिन लग रहा है, आपको मुश्किल आ रही है आपके लिए, तो उससे जुड़े हुए जो अगले, अगली जो शाखाएँ हैं वो शाखाएँ भी आपके लिए कठिन होंगी और भय का माहौल बढ़ता चला जाएगा। एक और जो बात है इसमें जो शोध से पता चलती है वह यह है कि प्रतीकात्मक भाषा का प्रभुत्व भी पहले नीरसता और फिर भय की ओर ले जाता है। शिक्षार्थियों हमें पता है कि गणित में प्रतीकात्मक भाषाओं का प्रयोग बहुत तायत में होता है, और ये जो प्रतीकात्मक भाषा है, यह प्रतीकात्मक भाषा अगर हमने ध्यान नहीं रखा है शिक्षक होने के नाते, तो पहले यह बच्चों को नीरस लगेगी और फिर यह नीरसता धीरे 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 भय का रूप ले लेगी। और ये जो हमारे शोध, शोधों के जो परिणाम है, उस शोधों के परिणाम से हमें पता चलता है कि जो सामाजिक भेदभाव और तमाम पूर्वाग्रह इस भय को बढ़ाने का कार्य करते हैं। इसके अतिरिक्त यह भी शोधों में पाया गया है कि पाठ्यपुस्तकों की जो भाषा है और दैनिक भाषा है जो बच्चे की, जो आसपास की जो उसके परिवेश की जो भाषा है, दैनंदिन अनुभवों की जो भाषा है, उसके बीच में एक बलगाव है, एक दूरी है, एक डिटैचमेंट है, और यह डिटैचमेंट बच्चे की गणित से दूरी बनाती है। तो शिक्षार्थियों, गणित की संचयी प्रवृत्ति, प्रतीकात्मक भाषा का प्रभुत्व, सामाजिक भेदभाव और पाठ्य पुस्तकों की दैनिक जीवन के अनुभवों से जो दूरी है, वह सब चीज़ें गणित को कहीं ना कहीं गणित के प्रति भय उत्पन्न करती हैं। जैसे कि हम पहले भी चर्चा कर चुके हैं, अमूर्त अवधारणाओं की समझ उनमें आसानी से बने, इसके लिए एक सार्थक संदर्भ की ज़रूरत है। इस संदर्भ के लिए उनको हम एक क्रम में अनुभव दें, ये अनुभव पहले ठोस वस्तुओं के साथ दें, फिर हम उस अनुभवों को भाषा बोलकर अनुभवों के बारे में बताएँ, फिर हम उसको चित्र अनुभव को जो चित्र चित्रों के द्वारा हम उनको बताने की कोशिश करें, और फिर हम उन जो चित्र हैं उन चित्रों तक जब उसकी समझ बन जाती है तो प्रतीक अनुभव को लिखित प्रतीकों द्वारा व्यक्त करना सीखें, सिखाएँ। शिक्षार्थियों, बच्चों को गणित सिखाने का सबसे उचित तरीका यही है कि पहले उन्हें मूर्त वस्तुओं के द्वारा प्रत्येक चीज़ का अभ्यास कराया जाए, फिर चित्रों के रूप में उसे ब्लैक बोर्ड पर लाया जाए, तत्पश्चात उसे संख्या के रूप में प्रदर्शित किया जाए।
ऐसा करने पर वे गणित की अमूर्तता से भयभीत नहीं होंगे और सहज रूप से गणित के प्रत्येक रूप से घुल मिल जाएंगे। स्कूल आने वाला प्रत्येक बच्चा कंचे, गेंद, इमली के बीज, पैसों, सिक्कों आदि से भली भांति परिचित होता है और यह जो उसका जो परिवेशीय अनुभव है, इस अनुभव के द्वारा हम विभिन्न प्रकार के खेल खेलते हुए बच्चों को उनका परिचय गणित से करा सकते हैं। शिक्षार्थियों, कुछ उपाय भी हमें ध्यान में रखने चाहिए, जैसे उचित शिक्षण विधि। हम प्राथमिक स्तर पर विशेषकर आगमनात्मक जो विधि है उसका उपयोग करें, मूर्त वस्तुओं का उपयोग करें, गणितीय मनोरंजन का उपयोग करें, पहेलियों का, कूट प्रश्नों का, खेल खिलौनों का उपयोग करें। और सबसे इंपॉर्टेंट बात यह है, सबसे महत्वपूर्ण बात यह है कि परिवेशीय ज्ञान जो है बच्चे का, जो उसका दैनिक अनुभव है, उस अनुभव के साथ हम गणित को जोड़ करके ही आगे बढ़ें। जैसे ही हम उस परिवेशी ज्ञान से गणित को अलग करेंगे, गणित धीरे-धीरे नीरस, यांत्रिक और भयपूर्ण होता चला जाएगा। कक्षा के बाहर गणित खोजने की कोशिश करें और उपयुक्त आकलन करें बच्चे का। बच्चे का पूरे संदर्भ में उसका आकलन करें, न कि उसके हम परिणाम पर आधारित आकलन करें। शिक्षक बेहतर तैयारी के साथ क्लास में जाए और पाठ्यचर्या जो है उसका परिवेश के साथ उपयुक्त जुड़ाव हो। पाठ्यचर्या परिवेश से कटी हुई अलग नहीं होनी चाहिए। अगर पाठ्यचर्या परिवेश से अलग है, पाठ्यचर्या और परिवेश के बीच में बिलगाव है, तो वह बच्चा गणित से अपनी दूरी मानेगा, गणित को अपने जीवन से कटा हुआ समझेगा और यह कहीं ना कहीं यांत्रिकता, भय और नीरसता की तरफ ले जाएगा। शिक्षार्थियों, आशा करता हूं आपके लिए चर्चा सार्थक रही होगी। धन्यवाद।